गुड़ इवनिंग फ्रेंड्स वेलकम बेक टो मैं चैनल और पताई कैसे आप सब आप सब आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ तो फ्रेंड्स यह व्लॉग है टूस्टे इवनिंग का और अभी टाइम हो रहा है सामके साड़े चार औ असल मैं ऐसे ही फालतु बैठी हुई थी कोई भी काम नहीं था और कपड़े डले हुए थे दुलने के लिए तो सोचा मशीन ही लगा लेती हूँ क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं मंडे से जो है मौसम बहुत ही खराब हो गया है मंडे को तो बारिश भी हुई थी और दूब भी नहीं निकल रही है तो सोचा अभी धुल दूँगी तो रात वर में थोड़ा जो है सूख जाएंगे और सुबह अगर हलका सभी मौसम खुलेगा तो बाहर डाल दूँगी जिससे की सूख जाएंगे क्योंकि मौसम खराब हो जाता है तो फिर कपड़े सूखने क बहुत दिक्कत होती है अराम से 2-3 दिन का टाइम लग जाता है तो इसी वे से बैठी हुई थी तो सोचा फाल तू टाइम वेस्ट करने से अच्छा है मशीन लगा लेती हूँ तो बस यहाँ पर सारे कपड़े मैंने निकाल लिये थे और अभी भी ही आकर मेरे साथ बाते कर लिये तहीं वे और प्तानी किया बोलता रहता है कुस समझ में नहीं आता है बस ऐसे ही लगा रहता है उपन integrative in a faucion में बदान लिया था की मशीन में कपड़े दुलते हैं जो सफ़ई दाग लग जाते हैं डिटर بن के वह नहीं लगते हैं गर हम पहले ही यह वाला जो गेट है यह थोड़ा टाइट खुलता है तो इस तरह से थोड़ी ताखत लगानी पड़ती है खोलने के लिए और यहां पर मैं अभी को बारवार जो है उपर बिठा रही थी ताकि मैं नीचे जो है जाडू लगा लूँ तो बैठा रहे बिल्कुल भी नहीं बैठता है जितनी देर बस सोता है उतनी ही देर जो है अराम करता है वरना पूरे दिन ऐसे ही इधर उदर इधर उदर जो है करता रहता है शरारत तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है इसका इस टैम तो कि कहीं जो है लग न जाए फिर भी कभी नीचे कभी कुर्सी पर बस वो जो है लगा डला था उसके पैर रुकते नहीं है बिल्कुल भी तो यहां पर जाड़ू मैंने लगा दी थी और बाबू यहां टीवी देख रही है टीवी चल रहा था जाड़ू लगाने के बाद मैं आ गई थी किचन में तो जो बर्तन थ चाहती हूं हमारी एक प्यारी सी सब्सक्राबर हैं जिनकी आइड़ी है नाहिद अक्तर तो वह चाहती है कि मैं उनके बेटे का नाम अपनी वीडियो में लूँ उनका एक प्यारा सा बेटा है जिसका नाम है नॉमन अनसारी अगर मैं नाम जो है गलत नहीं ले रही हूँ तो और अगर गलत हो तो प्लीज उसके लिए सौरी तो बेटा भगवान आपको जो है दुनिया की सारी खुशियां दे आप हमेशा खुश रहो आप पर जो है कभी भ कोई भी परिशानी ना आए तो बस मेरी तो भगवान से यही दुआ है और आप सबसे भी रिक्वेस्ट है कि आप सब भी जो है इनके बेटे को बहुत सारा प्यार दीजिएगा और इसी के साथ मैं आपर बात करती हूं अब एक कमेंट के बारे में आप सबी को याद होगा क कि मैं जब घर से सस्राल गई थी आपको मैंने बताया था कि मेरी सासू माहा उनके चोट लग गई थी तो मुझे जो है बुलाया था तो मैं वहां गई थी बट एक दिन बाद ही मैं वापिस आ गई थी मैंने आप सभी के साथ श्येर भी किया था वीडियो भी मैंने बनाया तो कल जो है मुझे उसी वीडियो पर एक कमेंट आये था कि ससुराल में काम ना करना पड़े इसलिए ससुराल से वापिस आ गई इसलिए ससुराल नहीं जाती है कामचोर कहीं की तो बस मैं उन्हें जो है यही जवाब देना चाहती हूं कि हां मैं कामचोर हूं मैं कोई भी काम नहीं करती हूँ अपने काम भी नहीं करती हूँ मेरे काम तो जो है कोई और कर जाता है या जो कमेंट कर रही हैं शायद वो मेरे घर के काम कर जाती है और ये तो जो है मेरे जो प्यारे प्यारे वीवर्स हैं जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो जानते हैं कि मैं कितनी कामचोर हूँ वो सब तो मेरी वीडियो से आप सभी को पता चली जाता होगा जबकि आप सभी जानते हैं मैंने आप सभी को बताया है कि मैं एक पेशेंट हूँ उस सब के बावजूद जो है मैं अपने घर के सारे काम करती हूँ बिना किसी helper के और मेरे दो चोटे-चोटे बच्चे हैं उन्हें भी देखना होता है उनकी पढ़ाई, लिखाई, उनकी care सब कुछ मुझे ही करना होता है इसके साथ-साथ YouTube चैनल भी चलाती हूँ और आप सभी जानते होंगे अब तो जान गए होंगे आप सब कि YouTube पर जो है काम करना भी आसान नहीं होता है तो घर, बच्चे, YouTube ये सभी समालना जो है हर किसी के लिए आसान नहीं होता है मैं ये नहीं कहूंगी कि मैं ही अकेली कर रही हूँ बट बहुत मुश्किल होता है जो करते हैं वो जानते हैं इस सब के बावजूद अगर आपको ये लगता है कि मैं कामचोर हूँ मैं कोई काम नहीं करती हूँ तो ठीक है मैं आपके लिए कामचोर ही सही बट ये सब तो जो है मेरे सब्सक्राइबर जानते हैं कि मैं कैसी हूँ कैसी नहीं मुझे किसी को जो है सफाई देने की जरुवत नहीं है और जिन लोगों की सोच जो है नेगेटिव होती है जो हमेशा नेगेटिव ही सोचते हैं नेगेटिव ही बोलते हैं तो फिर मैं क्या बदल पाऊंगी तो इस सब से कोई जो है मुझे फर्क नहीं पड़ता है बट कमेंट आया था तो सोचा आप सभी के साथ जो है शेयर कर दूं कि किस किस तरह की जो है लोगों की सोच होती है सब कुछ साफ साफ जो है मेरे व्लॉग में दिखाई देता है उसक जो है श्टड़ी के लिए तो उसे जो है कुछ समझ नहीं आ रहा था तो वही मैं उसको समझा रही थी और उसका जो हॉमवग था वो करवा रही थी क्योंकि हजबंड जो है आते हैं छेह साड़े चेह पर वो आते हैं और सारा दिन ओफिस में रहते हैं माथा पच्ची करते काम करते हैं तो फिर मैं ही जो है इस टाम बाबू को लेकर बैठ जाती हूं ये टाम ऐसा होता है कि थोड़ा सा जो है काम नहीं होता है थोड़ा फ्री होती हूं तो फिर बच्चों को भी देख लेती हूं बाबू की पढ़ाई लिखाई का भी जो है मैं ही देख लेती हूं हस उसका होमवक وगरा जो भी होता है जो भी से बताना समझाना होता है सब मैं ही कर लेती हूं तो बस यहां मैं बाबु को हो धस्ते हैं में मिलते चुछल शुख ही कर रहे हुझा था और देख सकते हैं पापा की आने की खुशी अभी को कितना जो है एकदम सेतानी करने लगा जैसे ही उसके पापा आये और यहाँ पर योगा जैसा कुछ कर रहा था तो हम सभी लोगों को बहुत ही हची आ रही थी और हस्बन आये थे तो यहाँ पर जो है वो अभी के लिए जो काजु वाले बिस्किट होते हैं छोटे-छोटे वो लेकर आये थे साथ में रस्क खतम हो गए थे तो वो सूजी वाले रस्क ले आये थे तो बस वही जो है यह पॉल्थीन में रखा हुआ है और अब मैं यहाँ पर बना रहे हूं चाय क्योंकि चाय पीकर फिर हस्बन जाएंगे सबजी लेने के लिए जैसा कि मैंने आप इसकास दिन भी आ जाता है कि सारी चीजे एक साथ खतम हो जाती है कुछ भी जो है नहीं होता है तो फिर जो है बैठे रहो इंतजार में की कब जो है काम हो तुकि कल बारिश हो गई थी जैसे मैंने आप सीबी के साश सेयर किया था मंडे के दिन जो है काफी बारिश हुई थी इवनिंग में भी हुई थी तो husband जो है फिर office से आने के बाद नहीं जा पाये थे सबजी वगरा लेनी के लिए तो इसी वेशे सबजी सारी खतम हो गई थी तो बस मैं यहां husband से बात भी करती जा रही थी और साथ मैं चाय भी बनाती जा रही थी तो चाय मैंने रख दी थी बनने के लिए उसमें चीनी चाय पत्ती अद्रक और साथ मैं कुछ हरी इलाइची डाल दी थी और चाय बन रही है जब तक मैं यहां आपको दिखा देती हूँ कि husband क्या लेकर आए हैं तो यह हैं वो काजू वाले जो बिस्किट होते हैं तो काफी अच्छे लगते हैं तो यह ले आये थे अभी को भी काफी पसंद आये थे इसी के साथ यह सूजी वाले जो रस्क होते हैं वो ले आये थे यह भी काफी टेस्टी लगते हैं चाय के साथ तो बस इतने में हमारी यहाँ पर चाय भी हो गई थी बनकर तेयार और अब मैं यहाँ पर चाय को निकाल लेती हूँ अपने और हस्बेंट के लिए और साथ मैं आज बाबू के लिए भी चाय बनाई है क्योंकि उसके पापा रसक लेकर आये हैं तो वो तो फिर उसको खाने ही है तो बस उसको खाना था तो फिर मैंने उसके लिए भी चाय बना ली थी और साथ ही मैं दो रसक ले लिए थे एक बाबू के लिए और एक अपने लिए husband से पूछा था तो उन्होंने मना कर दिया था वो जहाता चाय के साथ बहुत ही कम कुछ खाते हैं अगर जादा ही मन होता है तो ही वो कुछ खाते हैं चाय के साथ वन्ना वो ऐसी ही चाय पीते हैं morning में भी and evening में भी यहां वी को मैंने पहले दे दिया था काजू तो उसको अच्छे लग गए थे तो फिर से लेने आ गया था तो यहां पर हमारी चाय हो गई थी उसके बाद फिर husband चले गए हैं सबजी लेने के लिए साथ में बाबू भी चली गई है उसको स्कूल की जो है एक नोटबुक लानी थी तो वो भी अपने पापा के साथ चली गई है मैं अभी रह गए है काम कोई था नहीं तो बैठ गए थे टीवी देख रहे थे कि जब तक आ जाते हैं तब तक वैटे वैटे अपना टीवी ही देख लेते हैं क्योंकि सबजी वगरा है नहीं अगर होती तो फिर सबजी बन कर तो यहां पर देख सकते हैं सारी सब्जी हजबन लिया हैं कुछ फ्रूट्स भी हैं तो अब बनाएंगे डिनर तो वह आपको मिलेगा दूसरे चैनल पर तो इस वीडियो को करते हैं इस पर एंड आशा करूंगी आपको पसंद आया होगा पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा लेंगे नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाबाए टेक केर